इस question में आपको दिया गया है 2x plus 3y equals to sin y ठीक है तो यह आपका एक implicit function है implicit function का मतलब यह हुआ कि कभी भी आप इसे y as a subject या y को आप separate नहीं कर सकते हो इसलिए हम लोग कहते हैं कि that is a implicit function अब करें क्या हमें dy बे ds तो निकालना है तो simply differentiate कर देंगे with respect to x तो differentiating with respect to x वैसे नाम ना भी जाने तो कोई फरक नहीं पड़ता है कि वेदर यह implicit function है या फिर explicit function है नाम का कोई फरक नहीं पड़ेगा आपकी process में ठीक है आप simply आप करते जाएए अब यहाँ पर क्या होगा distribute हो जाएगा तो d by dx of 2x plus d by dx of 3y and that is equals to अब देखिए sin y जो है यह d by dx लिखा हुआ है और d by dx का मतलब क्या हुआ है differentiation with respect to x इसका मतलब sin x का function तो है नहीं यह y का function है तो कभी भी यह x के respect में differentiate नहीं होगा तो इस problem से कैसे वनों लिजाता है हमें इसे derivative change करना पड़ेगा with respect to y करना पड़ेगा लेकिन अगर यहाँ पर adjust कर रहे हो तो यहाँ adjust करना पड़ेगा आपको d by by ds करना पड़ेगा that is sin y और यह sin y जो है sin y का function है और यह y के respect में differentiate हो रहा है तो हमेशा इस चीज का ध्यान रखा करिए खैट तो that is यह 2 constant बाहर आ जाएगा और dx by dx 1 हो जाएगा तो finally आपका क्या हो गया यहाँ पर 2 into 1 2 हो गया फिर यहाँ पर 3 constant बाहर आएगा यह dy by dx हो जाएगा that is equals to यहाँ पर sin y का कितना हो जाएगा आपका cos y that is dy by dx अब partially dy by dx आपका LHS में पढ़ा हुआ है और कुछ RHS में पढ़ा हुआ है ठीक है तो दोनों एक तरफ ले आईए dy by dx निकालना है तो हमें subject बनाना पढ़ेगा dy by dx को तो 2 का हम उधर ले जाते हैं और यह वाला term हम इस side में ले आते हैं तो 3 ठीक है और dy by dx हम common कर लेंगे ठीक है तो dy by dx का coefficient क्या बन रहा है आपका यहाँ से 3 बन रहा है ठीक है और यहाँ से जब यह इस side में आएगा तो इधर आपको cos y plus का है लेकिन इस side में आके क्या हो जाएगा minus का cos y तो यह dy by dx के coefficients हो गए यह coefficient का लेट करना आप सीखिए 2 इधर ले जाएंगे तो क्या हो जाएगा आपका minus 2 तो dy by dx next step में आपका क्या हो जाएगा dy by dx is minus 2 by 3 minus cos of y ठीक है इस minus को हम चाहे तो absorb करा ले नीचे से minus common करके या cancel करा ले तो that comes out to be minus 2 upon minus common करो गया तो जो plus है वो minus हो जाएगा तो 3 plus है यह minus हो जाएगा अब जो minus है वो plus हो जाएगा cos y यह minus minus cancel out हो जाएगा तो आपका answer simply क्या आगया that is 2 upon cos y minus 3 that is your final answer